हेलो एवरीवन, आज के सीरीज में हम करेंगे आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस से related most important selected twenty questions को। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैं आप सभी के साथ साइंस के रिगार्डिंग दो क्लासेस शेयर कर चुकी हूँ, जिसमें हमने ओनली प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन आपके साथ शेयर किए हुए हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं और आने वाली परीक्षाओं में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जिनकी संभावना है वो क्वेश्चन मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप सभी को आपकी प्रतियोगी परीक्षा में हेल्प मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, कंटिन्यू करते हैं हम आज की इस क्लास को। पहला क्वेश्चन है, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। देखिए, जो वॉशिंग मशीन हमारे घरों में प्रयोग होती है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है? अपकेंद्रण, विसरण, अपोहन, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, वॉशिंग मशीन करती है अपकेंद्रण सिद्धांत पर कार्य, यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हम इसे बोलते हैं, जिसमें केंद्र से बाहर की ओर क्या लगता है, फोर्स लगता है। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी सदिश राशि है? देखिए, वेक्टर क्वांटिटी आपसे पूछी जा रही है, तो वेक्टर क्वांटिटी के लिए हमें दिशा और परिमाण दोनों का पता होना जरूरी होता है। ठीक है, दिशा परिमाण से मतलब है डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड से। ठीक है, तो इन दोनों का पता होना जरूरी है। और अदिश राशियों में क्या होता है, जो स्केलर क्वांटिटी होती है उसमें हमें सिर्फ परिमाण की जरूरत होती है, किसी भी दिशा का पता होना जरूरी नहीं है। तो अब देखिए, इस क्वेश्चन में आपसे सदिश राशि है पूछा जा रहा है, विस्थापन, आयतन, वेग, बल। तो इसमें देखिए, विस्थापन एक सदिश राशि है, वेग भी एक सदिश राशि है, बल भी एक सदिश राशि है। तो आपसे यहाँ पर सदिश राशि पूछा जा रहा था, यहाँ पर नहीं है होना चाहिए क्वेश्चन में। ठीक है, तभी आपको एक राइट आंसर निकल कर मिलता है। इसमें आयतन जो है एक अदिश राशि है। ठीक है, तो सदिश राशि कौन सी है पूछा जा रहा है, तो विस्थापन भी सदिश राशि है, वेग भी सदिश राशि है, बल भी सदिश राशि है। ठीक है, तो इसमें तीनों ही आंसर क्या है, राइट है, जबकि जो आयतन है वो अदिश राशि होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बल गुणनफल है, यानी कि जो फोर्स है वो किसका प्रोडक्ट होता है, द्रव्यमान और त्वरण का, भार और वेग का, भार और त्वरण का, द्रव्यमान और वेग का। तो देखिए, फोर्स इक्वल टू होता है एम ए, यानी कि मास इंटू एसेलरेशन। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, द्रव्यमान और त्वरण का क्या होगा, ये गुणनफल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवाओं की ऊर्जा होती है। देखिए, जो हवा चलती है इसमें कौन सी ऊर्जा होती है पूछ रहा है, केवल स्थितिज, वैद्युत, गतिज, स्थितिज और गतिज दोनों। देखिए, हवा है तो हवा में कौन सी ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा होगी। ठीक है, क्योंकि हवा बहते रहती है, चलते रहती है, तो उसमें होगी गतिज ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, देखिए, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया? देखिए, ग्रेविटेशनल थ्योरी किसने दिया आपसे पूछा जा रहा है, तो आइजक न्यूटन ने दी थी। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, पृथ्वी का पलायन वेग यानी कि एस्केप वेलोसिटी आपसे पूछा जा रहा है, अर्थ का कितना है, तो इसका राइट आंसर है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। देखिए, कई बार ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, तो इन क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से समझ के सॉल्व करें ताकि आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछे जाए तो इनके आंसर आप दे सकें। अगला क्वेश्चन है, देखिए, वर्षा की बूंद गोलाकार होने का कारण है। देखिए, जो बारिश की बूंदें होती हैं वो क्यों होती हैं गोलाकार आपसे पूछा जा रहा है, तो इनके पृष्ठीय तनाव के कारण होती है। ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है। देखिए आपने कई बार देखा होगा मिट्टी का जो तेल होता है, अगर हम कभी भी पहले जनरली आप कोई सा भी ऑयल डालिए, सरसों का तेल भी अगर आप पानी में डालते हैं वो भी ऊपर तैरता है, ठीक है। तो आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है मिट्टी का तेल पानी के ऊपर इसलिए तैरता है क्योंकि जो मिट्टी का तेल है उसका घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है, ठीक है, उसकी डेंसिटी कम होती है, इसलिए वो पानी के ऊपर फ्लोट करने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता क्या होती है? जो द्रव की विस्कोसिटी है वो बढ़ेगी, घटेगी, अपवर्तित रहेगी या फिर द्रव की प्रकृति के अनुसार बढ़ती घटती रहेगी। तो देखिए टेम्परेचर जब भी बढ़ता है उससे द्रव की विस्कोसिटी हमेशा क्या होगी, घटेगी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन की स्याही निकलने का क्या कारण है? देखिए जब भी एरोप्लेन में जाते हैं पेन का जो इंक है वो लीक होने लगता है, ठीक है, तो ऐसा किस कारण से होता है पूछा जा रहा है, तो वायु दाब की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्फ से जमी झील के अंदर मछलियां जीवित रहती हैं। देखिए आप लोगों ने कई बार ऐसा देखा होगा जो बड़ी बड़ी झीलें होती हैं उनमें पूरी तरीके से बर्फ की एक मोटी लेयर बन जाती है, जो ऊपर की लेयर होती है वो जीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक पहुंच जाती है, जिसके कारण बर्फ़ पूरी तरीके से जम जाती है। अब क्या होता है, उसके अंदर जो मछलियाँ हैं, ठीक है, या फिर कोई अन्य जीव हैं वो जीवित रहते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऊपर की लेयर का जो टेम्परेचर है वो तो जीरो डिग्री सेल्सियस हो जाता है, लेकिन नीचे का टेम्परेचर फोर डिग्री सेल्सियस तक बना रहता है, ठीक है, और वहाँ पर जो बर्फ़ है वो जम नहीं पाती, इसीलिए जो मछलियाँ और अन्य जीव होते हैं वो उसमें जीवित रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपवर्तित रहता है। देखिए कौन सी चीज़ अपवर्तित रहेगी, आयतन, द्रव्यमान, घनत्व, भार। तो घनत्व यानी कि डेंसिटी क्या रहेगा, अपवर्तित रहेगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ताप पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? देखिए पानी का जो टेम्परेचर है वो मैक्सिमम डेंसिटी में कौन से टेम्परेचर पर होगा, माइनस फोर डिग्री सेल्सियस पर, जीरो डिग्री सेल्सियस पर या फिर फोर डिग्री सेल्सियस पर, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो पानी की डेंसिटी है वो चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होता है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण है। देखिए किस कारण से बादल वायुमंडल में तैरते हैं, ताप के कारण, दाब के कारण, वेग के कारण, घनत्व के कारण। देखिए जो बादल है वो वायुमंडल में कम घनत्व के कारण तैरते हैं, ठीक है, उनकी जो डेंसिटी है वो कम हो जाती है, जिसके कारण वो क्या करते हैं, वायुमंडल में तैरने लग जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है। देखिए आपसे लाइट की वेलोसिटी पूछी जा रही है, किस चीज़ में सबसे ज़्यादा होगी, हीरे में, पानी में, निर्वात में, हाइड्रोजन में। तो देखिए जो प्रकाश का वेग है वो अधिकतम निर्वात में होता है, ठीक है, निर्वात में सबसे ज़्यादा होता है। और अगर हम बात करें हीरे में, तो हीरे में प्रकाश का वेग होता है One point two four into ten to the power eight metre per second. और पानी की अगर हम बात करें तो पानी में होता है two point two six into ten to the power eight metre per second और हाइड्रोजन में होता है two point nine eight into into ten to the power eight metre per second. ठीक है, तो सबसे ज़्यादा किसमें होगा? निर्वात में होगा। निर्वात में होता है two point nine nine into ten to the power eight metre second. तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश को पहुंचने में कितना समय लगता है? देखिए, सूर्य से जब प्रकाश सूर्य का पृथ्वी तक पहुंचता है उसको समय लगता है लगभग 500 सेकंड का। ठीक है, और जब आप इसको चेंज करेंगे तो लगभग 8.5 मिनट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो राइट आंसर हमारा है वो 8 मिनट होगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है। देखिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है? जब प्रकाश हीरे से कांच में जाता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरीचिका बनना उदाहरण है। देखिए, किस चीज़ का एग्जाम्पल है, मिराज आपसे पूछा जा रहा है, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन का है। ठीक है, ये एक तरीके का वायुमंडलीय दृष्टिभ्रम होता है। मोस्टली हमें रेगिस्तान में देखने को मिलता है। रेगिस्तान में क्या होता है अक्सर कि जैसे कहीं पर बहुत दूरी पर आपने कोई पेड़ देख लिया तो आपको उसका प्रतिबिंब नीचे भी दिखाई देगा, आपको ऐसा लगेगा कि उस एरिया में पानी है और ऐसा होता नहीं है, तो इसी को मिराज बोला जाता है। ठीक है, और ऐसा पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर 19 है, प्रकाश का रंग निर्धारित होता है। देखिए, जो लाइट है उसका कलर किससे निर्धारित होगा? आयाम से, तीव्रता से, तरंग दैर्घ्य से, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है तरंग दैर्घ्य यानी कि वेवलेंथ से। ठीक है, और देखिए इसके रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में और पूछा जाता है कि किस रंग के प्रकाश का तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है या फिर सबसे कम कौन से रंग का होता है। तो लाल रंग के प्रकाश का सबसे ज़्यादा तरंग दैर्घ्य होता है और बैगनी रंग के प्रकाश का सबसे कम तरंग दैर्घ्य होता है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आप लोग ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? देखिए, नीला क्यों दिखाई देता है पूछा जा रहा है, तो राइट आंसर है प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। ठीक है, और देखिए इसी के रिगार्डिंग आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कई बार एग्जाम में कि जो अंतरिक्ष यात्री हैं उनको आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है, तो अंतरिक्ष यात्री को काला दिखाई देता है आकाश का रंग। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये तो थे आज के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड क्वेश्चन जो आप सभी के साथ मैंने आज के इस वीडियो में शेयर किए। I hope कि आप सभी के लिए सीरीज हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको कंटेंट पसंद आया हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको इसी तरीके के डेली Practice Set मिलते रहें। Thanks for watching. मजा ही।